तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar के अंतर्गत Lahqa को पढ़ने वाले, Lahqa को समझेंगे, इसका ट्रिक जानेंगे, मतलब टोटल का टोटल Lahqa बता दूंगी, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा Lahqa का। और जितना भी क्वेश्चन Lahqa से पूछा जाएगा आप लोग एक भी क्वेश्चन छोड़कर नहीं आएंगे, ये मैं आप लोगों को विश्वास देती हूँ। बस स्टार्टिंग से लेकर अंत तक कंप्लीट वीडियो को देखिएगा। और इसके जस्ट पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को Sabqa पढ़ाई थी, मेक श्योर कि आप लोग Sabqa वाला वीडियो देख लिए हो। अगर नहीं देखे हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। Urdu grammar के प्लेलिस्ट का ही डायरेक्ट लिंक डाल दिया गया है। जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे ना तो Urdu grammar में जितना भी वीडियो अपलोड हुआ है, यानी कि जितना भी पढ़ाया गया है, उसी प्लेलिस्ट में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा वन बाई वन करके, ठीक है। तो अगर आप लोग इसका पहला वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो वहाँ पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो है। समझते हैं कि Lahqa kise kahte hai. देखिए, Lahqa को इंग्लिश में कहा जाता है सफिक्स और हिंदी में कहा जाता है प्रत्यय। जिस तरीके से Sabqa को इंग्लिश में प्रीफिक्स कहा जाता था और हिंदी में उपसर्ग, उसी तरीके से यहाँ पर आ गया है Lahqa की बात। Lahqa, ल से Lahqa, ल से लास्ट, ये ट्रिक है। यानी कि वह हर्फ या फिर हर्फ का समूह, यानी कि वह अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के, किसी लफ्ज़ के लास्ट में जाकर जुड़ जाए। ला से Lahqa, लास्ट से लास्ट, यानी कि जो लास्ट में जाकर जुड़ जाए, उस तरह के हर्फ या फिर हर्फ के समूह को हम लोग कहते हैं Lahqa, इंग्लिश में सफिक्स और हिंदी में प्रत्यय। I hope आप लोगों को थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। एग्जाम्पल लेकर समझेंगे तो एकदम कंप्लीट समझ में आ जाने वाला है। जैसे कि ईद है, ईद एक लफ्ज़ है, ईद के लास्ट में गाह लगा दिया जाए तो ईद गाह, गाफ अलिफ और है, गाह जो है ना इसमें तीन अक्षर है, यानी कि ये तीन अक्षरों का समूह है। तो गाह ईद के लास्ट में जाकर जुड़ गया तो ईदगाह एक नया शब्द बन गया, एक नया लफ्ज़ बन गया। ईदगाह जहाँ ईद की नमाज़ पढ़ी जाती है, ठीक है। तो लास्ट में जो गाह जुड़ा है ना, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, Lahqa कहेंगे, जो कि लास्ट में जुड़ा है और एक नया लफ्ज़ बना लिया है। तो इसी वजह से गाह क्या कहलाएगा, Lahqa कहलाएगा। तो वो सभी हर्फ या फिर हर्फ के समूह जो किसी शब्द के लास्ट में जाकर जुड़ जाते हैं और उसका मीनिंग बदल देते हैं, एक नया शब्द बना लेते हैं, एक नया लफ्ज़ बना लेते हैं, उस तरह के हर्फ या फिर हर्फ के समूह को क्या कहते हैं, Lahqa. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट Lahqa को लिख दी हूँ, जिससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन पूछने का वही है तरीका, कोई भी एक लफ्ज़ उठा कर देगा जिसमें Lahqa हो और कहेगा कि बताइए इसमें कौन सा Lahqa है। अब मान लीजिए एक लफ्ज़ उठा लिया, एक लफ्ज़ उठा लिया ख़ानदान, ठीक है, कहेगा कि ख़ानदान में Lahqa बताइए। ऑप्शन में दिया रहेगा, ऑप्शन ए में दिया रहेगा ख़ान, बी में दिया रहेगा आन, सी में दिया रहेगा दान और डी में दिया रहेगा इनमें से कोई नहीं या फिर सिर्फ नून दे देगा या फिर खा दे देगा, तो आप लोगों को पता रहेगा तभी तो आप लोग बता पाएंगे ना। तो जितने भी Lahqa होते हैं वो मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ। एक और तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से Lahqa वाले लफ्ज़ की निशानदही कीजिए, यानी कि जिस लफ्ज़ में Lahqa है उस लफ्ज़ को चुनिए, उसकी निशानदही कीजिए। और नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, तीन ऐसे ऑप्शन, तीन ऑप्शन में ऐसे लफ्ज़ रहेंगे जिसमें Sabqa हो और एक ऑप्शन में रह, ऐसा लफ्ज़ रहेगा जिसमें Lahqa होता है। तो आप लोगों को पहचानना होता है कि कौन से लफ्ज़ में Lahqa है। तो चलिए मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ, फटाफट देखते हैं। सबसे पहला Lahqa मैं लिख दी हूँ गार। गार किसी लफ्ज़ के लास्ट में जाकर जुड़ जाता है और उसका अर्थ बदल देता है, एक नया लफ्ज़ बना लेता है। जैसे कि पहले मदद था और लास्ट में गार जुड़ गया तो मददगार, मीनिंग भी बदल गया, मददगार, ठीक है। पहले मदद था, लास्ट में गार जुड़ गया, मददगार। और उसी तरीके से खिदमतगार, यादगार, परवरदिगार, इन सभी लफ्ज़ के लास्ट में क्या है, गार है। तो ये इन सभी लफ्ज़ में गार क्या कहलाएगा, तो Lahqa कहलाएगा। यानी कि ये सभी लफ्ज़ जो है ना, ये Lahqa वाले लफ्ज़ हैं क्योंकि इनमें Lahqa जुड़ा हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मंद। मंद भी क्या है, एक Lahqa है। जैसे कि स्टार्टिंग में अकल था और लास्ट में जाकर मंद जुड़ गया तो एक नया लफ्ज़ बन गया अक्लमंद, जिसके पास अकल हो, ठीक है। पहले सिर्फ अकल था और अक्लमंद का मतलब जिसके पास अकल हो, तो मीनिंग भी बदल गया। तो अक्लमंद में Lahqa kya hai, मंद। उसी तरीके से दौलतमंद, फ़ायदामंद, तो ये सभी Lahqa वाले लफ्ज़ हैं जिसमें मंद एक Lahqa है। उसी तरीके से है कार, फ़नकार, तजुर्बाकार, रयाकार, अदाकार। आप लोग देख सकते हैं इन सभी लफ्ज़ में जो कार है लास्ट में जुड़ा हुआ है, यानी कि कार क्या कहलाएगा, Lahqa कहलाएगा। गो भी एक Lahqa है, जैसे कि गज़ल गो, नज़्म गो, कानून गो, ठीक है। तो ये सभी Lahqa वाले लफ्ज़ हैं जिसमें गो एक Lahqa है। आगे बढ़ते हैं, निगार, खुतूत निगार, अफसाना निगार, मजमून निगार। पहले खुतूत था, लास्ट में निगार जुड़ गया। पहले अफसाना था, लास्ट में निगार जुड़ गया, ठीक है। मजमून था, लास्ट में निगार जुड़ गया। खुतूत ख़त आप लोग जानते हैं, और निगार का मतलब लिखने वाला, खुतूत निगार यानी कि ख़त लिखने वाला। अफसाना मतलब कहानी, और अफसाना के लास्ट में निगार जुड़ गया, यानी कि अफसाना निगार का मतलब होता है अफसाना लिखने वाला, कहानी लिखने वाला। पहले मजमून था, मजमून का मतलब होता है निबंध, और लास्ट में निगार जुड़ गया तो बन गया मजमून लिखने वाला, यानी कि निबंध लिखने वाला, ठीक है। नया नया लफ्ज़ बन जा रहा है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, पसंद भी एक Lahqa है, जैसे कि तरक्की पसंद, शोहरत पसंद, जिद्दत पसंद, तो इन सभी लफ्ज़ में जो Lahqa है वो है पसंद। आगे बढ़ते हैं, बाज़। देखिए धोखेबाज के लास्ट में बाज़ है, तीर था पहले और लास्ट में बाज़ जुड़ गया, दगा था लास्ट में बाज़ जुड़ गया, दगाबाज, गाना सुने होंगे आप लोग, दगाबाज रे तोरे नैना बड़े दगाबाज रे, ठीक है। तो यहाँ पर दगाबाज में जो Lahqa है वो क्या है? बाज। हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे आप लोगों के एग्जाम में। चालबाज, चालबाज में Lahqa कौन सा है? तो बाज है। इन सभी लफ्ज़ में जो Lahqa है वो बाज ही है। आगे बढ़ते हैं पन। पन भी एक Lahqa है, जैसे कि लड़कपन, बचपन, पागलपन, दीवानापन, इन सभी लफ्ज़ में लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है? वो है पन जुड़ा हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अंगेज़, हैरत अंगेज़, फ़िक्र अंगेज़। आप लोग देख सकते हैं ये क्वेश्चन अंगेज़ वाला पूछा जा चुका है बहुत बार। ठीक है, हैरत अंगेज़ देगा नहीं तो फ़िक्र अंगेज़ देगा, कहेगा कि बताइए इसमें Lahqa कौन सा है। ठीक है, तो बताना होगा हैरत अंगेज़ में जो Lahqa है वो है अंगेज़। ऑप्शन में दिया रहता है अंगेज़, उसको जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। और फ़िक्र अंगेज़ में भी Lahqa अंगेज़ ही है। गिर, जैसे कि राहगीर, जहांगीर, आलमगीर, जागीर। पहले राह था, लास्ट में गिर जोड़ दिया गया, राहगीर हो गया। जहान था, लास्ट में गिर जोड़ दिया गया तो जहांगीर हो गया। ठीक है, आलम था, लास्ट में गिर जोड़ दिया गया तो आलमगीर हो गया। तो इन सभी लफ्ज़ में Lahqa गिर है। उसी तरीके से बाजी लास्ट में गर, बाजीगर। सौदा लास्ट में गर तो सौदागर। जादू लास्ट में गर तो जादूगर। जलवागर। तो ये सभी Lahqa वाले लफ्ज़ हैं जिसमें Lahqa गर है। उसी तरीके से ताकतवर, पहले ताकत था, लास्ट में वर जुड़ गया, यानी कि ये दो अक्षर का समूह है जो कि लास्ट में जुड़ गया है, व और र। ठीक है, ये दो हर्फ है ना जो कि लास्ट में जुड़ गया है और एक नया शब्द बना लिया है ताकतवर। तो वर को क्या कहेंगे? Lahqa कहेंगे। पेशावर, सुरू सॉरी सरवर। ठीक है, तो ताकतवर, पेशावर और सरवर, ये सभी लफ्ज़ जो है Lahqa वाले लफ्ज़ हैं। नुमा, रहनुमा, खुशनुमा, इसमें भी नुमा क्या है? एक Lahqa है। ख्वा, नात ख्वा, कुरान ख्वा, इन सभी लफ्ज़ में भी लास्ट में क्या है? ख्वा है, यानी कि ख्वा एक Lahqa है। ज़िम्मेदार, ज़मींदार, खुददार, थानादार, इन सभी लफ्ज़ में देख सकते हैं लास्ट में दार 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 जुड़ा हुआ है, यानी कि दार एक Lahqa है। ख़ानदान, कलमदान, रोशनदान, लास्ट में क्या है? दान दान दान, तो दान क्या हो गया? एक Lahqa हो गया। उसी तरीके से ज़दा, जैसे कि हैरत ज़दा, गम ज़दा, तकलीफ़ ज़दा, लास्ट में जुड़ा हुआ है ज़दा, ज़दा क्या कहलाएगा? Lahqa कहलाएगा। तो ये इम्पोर्टेंट Lahqa थे, जो भी आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे इन्हीं अल्फाज, मतलब ये जितना भी Lahqa दिए गए हैं ना इसी में से पूछे जाएंगे, इससे बाहर पूछे जाने वाले हैं नहीं। तो एक बार ज़रा आप लोग, मैं आप लोगों को पढ़कर तो समझा ही दी, अब एक बार आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर खुद से इसको चार पांच बार पढ़ लीजिएगा, ताकि जितने भी Lahqa है वो आप लोगों के माइंड में फिट हो जाए। जैसे कि गार Lahqa है, मंद, कार, गो, निगार, पसंद, बाज, पन, अंगेज़, गिर, गर, वर, नुमा, ख्वा और दार, दान, ज़दा। ठीक है, इसको ख्वा लिखा जाता है लेकिन खा पढ़ा जाता है, नात ख्वा नहीं, नात खा, नात खा, कुरान खा। ठीक है, तो एक बार इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेने का मौका अभी मैं दूंगी, लेकिन उससे पहले आज के इस वीडियो में आप लोगों को जो कुछ भी समझाया गया अगर समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक तो बनता है। अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक करें, कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई हैं। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और अगर आप लोग पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं तो बस और कुछ नहीं करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी है वहाँ पर शेयर कर दें जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, ठीक है ना। अब आप लोग यहाँ तक आराम से स्क्रीनशॉट लीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। अब आप लोग इसके नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा, बहुत जल्द इसका अगला वीडियो अपलोड होने वाला है। हर एक वीडियो जो Gyapan Academy के इस Plateform से अपलोड किए जा रहे हैं वो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो एक भी वीडियो मिस नहीं कीजिए। अभी के समय में आप लोगों का सिलेबस समय से पहले कंप्लीट कराया जा रहा है, ये सबसे बड़ी खुशी की बात है। तो जुड़े रहें Gyapan Academy के साथ और प्रत्येक वीडियो जो हर रोज़ अपलोड किए जा रहे हैं उसको बिल्कुल भी मिस ना करें, क्योंकि घाटा आप ही का होगा, ठीक है। उर्दू में मैं आप लोगों को 95 प्लस दिलाने की गारंटी रखती हूँ। बस शर्त यह है कि जैसा मैं आप सभी लोगों को कहती हूँ करने के लिए उस तरह करे तो, ठीक है ना। तो बस जुड़े रहना है और जो कुछ भी आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है एकदम शिद्दत के साथ पढ़ाई करना है, खामोशी से मेहनत करना है। वो बहुत ही खूबसूरत शेर है ना कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी शोर मचा दे, ठीक है। तो वही वाला जो मोटिवेशन है ना अपने अंदर रख कर और तब पढ़ाई करना है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।